नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PK Shakya YouTube channel पर।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं जो नए क्रिएटर हैं, जो नए यूट्यूबर हैं और अपना एक यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं और उस पर video upload करना चाहते हैं और इनकम लेना चाहते हैं यूट्यूब से, तो उनके लिए ये वीडियो होने वाला है बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त। तो उन लोगों को चाहिए एक स्मार्टफोन और उसके जरिए आप अपने वीडियो को एडिट कर सकते हो, वीडियो को upload कर सकते हो और अपने वीडियो को वायरल कर सकते हो। बहुत ही शानदार तरीका आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि आप लोगों ने कई वीडियो देखी होंगी, उनके अंदर आप लोगों को बताया जाता है कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से वीडियो को upload नहीं करेंगे। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से वीडियो को upload करेंगे तो आपका वीडियो वायरल नहीं होगा, उस पर व्यू नहीं आएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप खुद के स्मार्टफोन से आप अपने वीडियो को upload कर सकते हो youtube के अंदर और उस पर अच्छे खासे व्यू भी आएंगे और वायरल भी होगा। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है, अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है तो आप अपने वीडियो को youtube के ऊपर upload कर सकते हो, एडिट भी कर सकते हो। अगर आपको एडिट करने का नहीं पता है तो ऊपर आई बटन में आपको टच करना है और वीडियो को एडिट करना सीख लेना है। जो पिछला वीडियो मैंने बनाया था वो आई बटन में मैंने डाल दिया है, तो आप उस वीडियो पर जाकर वीडियो को एडिट करना भी सीख सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, आप अपने खुद के मोबाइल से बहुत ही सिंपल तरीके से अपने वीडियो को वायरल कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम आपको यही सिखाएंगे कि आप अपने खुद के स्मार्टफोन से वीडियो को वायरल कैसे करें, व्यू कैसे लाएं, थंबनेल कैसे लगाएं और upload कैसे करें। आप एक मोबाइल चाहिए आपको दोस्तों और कुछ नहीं चाहिए, बस आपको एक videoupload करना आना चाहिए और एडिट करना आना चाहिए और अपने खुद के स्मार्टफोन से आप उस वीडियो को upload कर सकते हो और अच्छी खासी अर्निंग ले सकते हो दोस्तों वीडियो पर। अगर दोस्तों आप वीडियो में नए हो तो वीडियो को बस क्या करना है, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलें, ताकि हम ऐसे ही नए से नए वीडियो आप लोगों के लिए बना सकें। तो चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। मोबाइल की स्क्रीन पे आने के बाद हमने सिंपल सा काइनमास्टर को ओपन कर लेना। काइनमास्टर को ओपन करने का हमारा मकसद ये है कि हम वीडियो को एडिट करेंगे। तो आप लोगों को मैंने पिछले वीडियो में बता रखा है काइनमास्टर से आप वीडियो को कैसे upload करेंगे। तो हम इस वीडियो को जो हमने अभी बनाया है उस वीडियो को सबसे पहले हम एडिट कर लेते हैं।
दोस्तों हमने वीडियो को एडिट कर लिया है और अभी हमने क्या करना है, इसको हमने क्या करना है, सिंपल सा यहाँ से टच करना है और टच करने के बाद यहाँ पे वीडियो पे टच करना है। वीडियो पे टच करने के बाद सिंपल सा हमने यहाँ से शेयर वाले ऑप्शन पे टच करना है। शेयर वाले ऑप्शन पे टच करने के बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे जो एच डी सात सौ बीस पी पे रखना है और यहाँ पे आपने तीस ही रखना है। और यहाँ पे आपने यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, उस पर टच करके आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। तो हम इस वीडियो को अभी डाउनलोड हो जाने देते हैं।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो हमारा कुछ ही सेकंडों में वीडियो डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे पहले ऑप्शन नहीं था, अभी यहाँ पे आ चुका है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हमने यहाँ पे जैसे यहाँ पे शेयर किया था पहले, तो वैसे ही हमने दोबारा से फिर यहाँ पे जैसे शेयर का ऑप्शन दे रखा है, हमने यहाँ से शेयर करना है। तो दोस्तों वीडियो एडिट करना मैंने इसलिए नहीं सिखाया क्योंकि हमने इससे जो पहले वीडियो मैंने upload किया था उसके अंदर मैंने सारी जानकारी एडिट करने की दे दी थी। तो इसके अंदर मैं आपको videoupload करना सिखा रहा हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो मैं खुद के मोबाइल से ही ये वीडियो एडिट करके upload करके दिखाऊंगा। दोस्तों अभी हमने यहाँ पे जब शेयर करना है तो यहाँ पे हमने ध्यान देना है, बहुत ही ध्यान से देखना है। अभी हम यहाँ से शेयर करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग ऑप्शन आ चुके हैं। तो हमने इसको youtube पर शेयर करना है। तो जब हम youtube पर ऐसे शेयर करेंगे तो हमने यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, ये आपने खास करके ध्यान रखना है। अगर आपने मोबाइल से वीडियो को upload करना है तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। आप देख सकते हो हमारा पहले से यहाँ पे अनलिस्ट दिया हुआ है, तो सभी लोगों का यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पब्लिश होता है। ठीक है दोस्तों, तो आपने अगर आपका पब्लिश है तो आपने पब्लिश नहीं रखना है, सबसे पहले आपने अनलिस्ट कर लेना है। अनलिस्ट करने के बाद आपने यहाँ पे क्या करना है, वीडियो को upload कर देना है। और जब आप अनलिस्ट करने के बाद यहाँ पे वीडियो को upload कर दोगे, उसके बाद आपने यहाँ पे टाइटल लगाना है, थंबनेल लगाना है, कीवर्ड डालने हैं, डिस्क्रिप्शन डालना है। यहाँ पे upload होने के बाद डालना है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं आता। यहाँ पे बस हमारे पास डिस्क्रिप्शन का और टाइटल का हमारे पास ऑप्शन आता है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़ का आपने क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे लिखा हुआ है नो मैड किड्स। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, जैसे आपका अगर येस मैड किड्स है तो आपने येस मैड किड्स पे टच नहीं करना है, आपने नो मैड किड्स पे टच रखना है। ठीक है दोस्तों, आपने इसी पे टच रखना है और आपने लोकेशन यहाँ पे कोई डालना नहीं है। अगर आपका प्लेलिस्ट है तो आपने यहाँ पे टच करके आपने प्लेलिस्ट में ये वीडियो डाल देना है, नहीं तो आपने सिंपल सा इसको अनलिस्ट करके ही यहाँ पे upload करना है। तो दोस्तों इस चीज़ का आप खास करके ध्यान रखें। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने यहाँ पे सिंपल सा इसको upload कर देना है। जैसे हमारा यहाँ पे वीडियो upload होगा, फिर उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से सीधा बैक जाना है। अभी हम बैक आ चुके हैं। अब हमारा काम रह गया है यहाँ पे जो हमारा वीडियो है उसको हमने क्या करना है, लगाना है, थंबनेल लगाना है और डिस्क्रिप्शन लगाना है। सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने आ जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पे। तो हम सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद हमने यहाँ पे सर्च करना है अपना वाई टी स्टूडियो। तो हम यहाँ पे वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेंगे। हमने क्रोम ब्राउज़र में जाके हमने वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना दोस्तों। जैसे हम वाई टी स्टूडियो में जाके क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद सिंपल सा हमने ये यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लाइब्रेरी का यहाँ पे ऑप्शन है दूसरे नंबर पे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आप लेफ्ट में यहाँ पे दूसरे नंबर पे हमारी टोटल वीडियो है। तो हमने इस पे टच कर देना है। इस पे जैसे हम टच करेंगे तो जो अभी हमने वीडियो को upload किया है हमारा वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। तो हम यहाँ पे आप देख सकते हो हमने जो पिछला वीडियो का टाइटल यहाँ पे है उसको हमने टच कर देना है। उस पर जैसे हम टाइटल पे टच करेंगे हमारे पास यहाँ पे पेंसिल का निशान आ जाएगा। तो हम इस पेंसिल के निशान पे टच करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल लैपटॉप या कंप्यूटर के जैसे यहाँ पे खुल जाएगा। तो सबसे पहले आपने वहाँ पे क्या करना है, अपने जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है और टाइटल है वो यहाँ पे डाल लेना है। सबसे पहले हमने क्या करना है, यहाँ पे टाइटल डालना है और उसके बाद हमने डिस्क्रिप्शन डालना है, अपने सोशल मीडिया के यहाँ पे लिंक डाल के। उसके बाद आपने लास्ट में यहाँ पे हैशटैग लगाने हैं और आपने यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे टाइटल डाल के नीचे जो भी आपने वीडियो में बताया वो आपने यहाँ पे लिख देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो आप लंबे लंबे कीवर्ड यहाँ पे टैग में लगाते हो वो आपने टैग में लंबे लंबे कीवर्ड नहीं लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से हमने इसको upload किया है। उसके बाद हमने यहाँ पे पूरा यहाँ पे फिल कर लिया है दोस्तों। तो हम यहाँ आपको बताने के लिए पिछला वीडियो आपको दिखा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने यहाँ पे अगर इस वीडियो को प्लेलिस्ट में डालना है तो यहाँ पे प्लेलिस्ट आ जाएगी, तो आपने उस प्लेलिस्ट में यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपने नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको जैसे मैंने नो मैट किट्स में बताया था वैसे आपको देख सकते हो यहाँ पे टच पहले से ऑलरेडी किया हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है सो मोर, तो आप सो मोर पे टच करोगे। जैसे आप सो मोर पे टच करोगे, स्क्रीन को ऊपर करोगे तो आपके पास यहाँ पे टोटल यहाँ पे सारी डिटेल आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे क्या करना है, आपने यहाँ पे लिखा हुआ है माई वीडियो पेड प्रमोशन। अगर आप वीडियो में प्रमोशन ले रहे हो, स्पॉन्सरशिप ले रहे हो, तो आपने यहाँ पे टिक जरूर करना है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप यहाँ पे टिक नहीं करोगे तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन या स्ट्राइक आ सकती है, तो आपने इस पर जरूर टच करना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आप नीचे जाओगे, नीचे जाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे टैग डालते हो तो टैग आपने जितना हो सके उतने आपने छोटे अक्षरों में टैग डालना है। तो ये आपको मैं ये भी बताऊंगा आपने टैग कैसे डालने हैं, डिस्क्रिप्शन कैसे डालने हैं और टाइटल कैसे डालने हैं, सब कुछ मैं आपको ए टू जेड सारा बताऊँगा डिटेल आपको। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ आपने कहाँ कहाँ पे और क्या क्या डालना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपने वीडियो को हिंदी में बनाया तो आपने सिंपल सा यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज डाल देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे कुछ नहीं छेड़ना है। उसके बाद आपने लास्ट में जाना है, तो यहाँ पे लास्ट में आपको कैटेगरी शो करेगा, तो आपने कैटेगरी डालना मत भूलें, कैटेगरी जरूर डालें दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जैसे कि मेरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वीडियो ये है, तो हमने यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी डाल दिया। आपने जब भी वीडियो को upload करना है तो कैटेगरी जरूर डालनी है, जिस भी कैटेगरी में आपका वीडियो आता है उस कैटेगरी को आपने जरूर डालना है, कैटेगरी डालना मत भूलें। हम बात करते हैं हमने कीवर्ड कैसे डालने हैं, कहाँ से डालने हैं और टाइटल थंबनेल कैसे बनाना है। आपने सबसे पहले क्या करना है, जो कीवर्ड डालना है, कीवर्ड आपने गूगल पे या क्रोम ब्राउजर पे या आपने youtube पे जो भी आपने कीवर्ड डालना है वो आपने आधा कीवर्ड आपने डालना है। नीचे जो भी कीवर्ड आपको सबसे ऊपर में आएगा वही कीवर्ड आपने उठा के यहाँ पे टाइटल में डाल देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने डिस्क्रिप्शन क्या डालना है, जो भी आपने वीडियो में बताया है वही आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डालोगे। जिस टॉपिक पे आपने वीडियो बनाया है उसी टॉपिक के रिलेटेड आपने डिस्क्रिप्शन में डालना है। जैसे कि हमने पिछला जो वीडियो बनाया था तो हमने डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो हमने डाल रखा है। दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको सिखाने की कोशिश की है कि आप अपने स्मार्टफोन से youtube के लिए वीडियो कैसे एडिट करें। ठीक है दोस्तों, तो आपने कुछ इस टाइप से ही डाल देना है। और दूसरी चीज़ आपने जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो कीवर्ड डालने हैं, you are queries डालनी है, इस चीज़ का आपने खास करके ध्यान रखना है। जैसा कि आपका जो वीडियो है नौ मिनट का है तो आपने यहाँ पे नौ कीवर्ड ही डालने हैं। अगर आपका पाँच मिनट का वीडियो है तो आपने यहाँ पे पाँच कीवर्ड डालने हैं। अगर आपका दो तीन मिनट का वीडियो है तो आपने दो तीन कीवर्ड ही यहाँ पे डालने हैं। तो आपने दोस्तों इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने नीचे अपने सोशल मीडिया के लिंक दे देने हैं और लास्ट में आपने यहाँ पे हैशटैग लगा देने हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप जैसे यहाँ पे हैशटैग लगा के सब कुछ ओके करोगे, ये सारा कुछ ओके हो जाने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है एंड स्क्रीन। तो दोस्तों आपने इस पे पेंशन वाले ऑप्शन पे टच करना है। तो जैसे आप पेंशन वाले ऑप्शन पे टच करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने क्या करना है, एंड स्क्रीन लगाना है। एंड स्क्रीन का मतलब लास्ट में हमारे पास दो वीडियो शो करने लगते हैं। वीडियो पे कोई भी टच करके वीडियो को वॉच कर सकता है, इससे हमारा वीडियो पर व्यू आता है और साथ में वीडियो वॉच होती है। तो आपने इसको लगाना कैसे है मैं बता देता हूँ।
आपने यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे प्लस का निशान दे रखा है, तो आपने प्लस के निशान पे जैसे टच करोगे आपके पास वीडियो का ऑप्शन आ जाएगा। वीडियो पे टच करोगे तो ये देख सकते हो हमारे पास यहाँ पे एक्स्ट्रा ये आ चुका है। अभी हमने लास्ट वाले यहाँ पे देख सकते हो लास्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टच करना है। जैसे लास्ट वाले ऑप्शन पे टच करेंगे तो हमारे जो वीडियो है वो यहाँ पे आ जाएंगे और हम यहाँ पे कोई भी वीडियो एक लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे ये वीडियो लगा देते हैं। तो आप देख सकते हो हमारा जो लास्ट है एंड स्क्रीन पे ये तीसरा वीडियो आ चुका है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने सिंपल से यहाँ पे सेव कर देना है तो हमारा जो वीडियो है वो लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमने यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कार्ड्स का ऑप्शन दे रखा है। जैसे हम यहाँ पे पेंसिल के निशान पे टच करेंगे तो आपको कार्ड मिलेंगे। कार्ड का मतलब क्या है, देख सकते हो यहाँ पे हमने पांच कार्ड ऑलरेडी लगा रखे हैं। आप एक वीडियो पर पांच कार्ड लगा सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से लगा सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे प्लस का निशान दे रखा है। जैसे आप प्लस के निशान पे टच करोगे तो जैसे अभी हमारा एंड स्क्रीन पे मीडिया पे ले गया था वैसे हमारा फिर से मीडिया पे ले जाएगा और हम यहाँ पे थोड़ी थोड़ी दूर में यहाँ पे कार्ड लगा सकते हैं। जैसा कि ये देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो कार्ड है वो यहाँ पे शो कर रहा है। मतलब कि जैसे बोलते हैं ना आई बटन पे टच करो और वीडियो को वॉच करो तो उसमें आपको टोटल जानकारी मिल जाएगी। तो ये हमारा जो आई बटन है तो ये इसको बोलते हैं कार्ड। ये जो आई बटन बन के यहाँ पे ऊपर वीडियो में पिन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इतना सब कुछ करने के बाद आपने क्या करना है, सिंपल सा इसको आधे घंटे बाद या एक घंटे बाद आपने वीडियो को upload कर देना है। जैसे आपने youtube पर वीडियो को upload करते टाइम वहाँ पे अनलिस्ट कर रखा था तो उसको हमने क्या करना है, यहाँ पब्लिश कर देना है। तो जैसे हम पब्लिश करेंगे तो हमारा जो वीडियो है फुल वायरल होगा और फुल उस पर व्यू आएंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।